अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। जब दिल उदास होता है तो हम चाहते हैं कि कोई हो जो हमारे चेहरे पर मुस्कुराहट का सबब बने। ऐसे में आप हमारे काउंटडाउन के ड्रामास देखें, यकीन करें मुस्कुराहट आपके चेहरे से हरगिज अलग नहीं होगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल ताना बाना। ताना बाना एक फनी सिचुएशन पर बना ड्रामा है। इस ड्रामे की कहानी आपके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर देगी। जब लड़कियां ससुराल जाती हैं तो नई नई शादी पर बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं और दुल्हन अक्सर फनी शर्तें रख दिया करती हैं। यही इस ड्रामे में दिखाया गया है। उस वक्त की फनी हरकत के बाद में सोचकर हंसी से बुरा हाल हो जाता है। ड्रामे के मरकजी कास्ट में जवेरिया अब्बासी, अलीज़े शाह, अली जफर के भाई तानियाल जफर, गुलकारा कोमल रिजवी और तानिया हुसैन शामिल है। जोया जैन को कतन पसंद नहीं करती। ये जानकर जैन उसका दिल जीतने की हर मुमकिन कोशिश करता है और बिला आखिर जोया शराइत की एक फहरिस्त बनाकर शादी की हामी भरती है, जिनमें से एक शर्त ये भी होती है कि वो शादी के बाद किचन का काम नहीं करेंगी, जबकि फौजिया को एक सुघड़ बहू की ख्वाहिश होती है। जैन तहरीरी तौर पर लिखी गई शराइत को मानते हुए उनसे फैमिली को भी आगाह करने को कहते हैं और इस तरह दोनों में ताल्लुकात कदरे दोस्ताना हो जाते हैं। ड्रामा सीरियल चुपके चुपके। आयजा खान और उस्मान खालिद भट्ट का ड्रामा चुपके चुपके स्माइलिंग सीरियल था, जिन्होंने देखने वालों को हंसी से लौट-पौट किया। ड्रामे की कास्ट में मीरा सेठी, अस्मा अब्बास, अली सफीना शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी साइमा अकरम चौधरी ने लिखी है। ड्रामा एक बड़े खानदान की आपसी मोहब्बत और नफरत पर मबनी कहानी थी, जो जालसी, दोस्ती, मोहब्बत और मजाक से भरपूर है। आयजा खान का मुनफरिद कॉलेज गर्ल का अंदाज भी लोगों को खूब भाया, जबकि उनका एक नया डायलॉग अश्के भाई अश्के भी खूब वायरल हुआ था। ड्रामा सीरियल लापता। हम टीवी का ड्रामा सीरियल लापता एक इमोशनल ड्रामा है, लेकिन ड्रामे में बहुत से सीन्स ऐसे हैं जो कि आपको हंसने पर मजबूर कर देंगे, खासतौर पर गेती के टिकटॉकर वाले सीन्स। इस ड्रामे में खवातीन को ब्लैकमेलिंग और हरासा करने को हरबे के तौर पर इस्तेमाल करते हुए भी दिखाया गया है। इस ड्रामे में आयजा खान को बतौर विलन और सारा खान और अली रहमान को बतौर हीरो और हीरोइन दिखाया गया है, जिसे देखकर आप यकीनन उनके गहरे दुखों को समझेंगे कि किस तरह से आयजा उनके दरमियान फूट डलवा कर अलग कर देती है और अपना उल्लू सीधा करने के लिए उसकी शादी कहीं और करवाने में फ्रंट सीट पर होती है। Drama serial Chaudhry and sons. Chaudhry and sons आपके चेहरे पर यकीनन मुस्कुराहट ले आएगा। ये ड्रामा सीरियल सुहैल अहमद के फनी डायलॉग्स की वजह से फेमस हुआ। Drama serial Chaudhry and sons में लाहौर और पंजाब की सकाफत के रंग बड़े दिलचस्प अंदाज में दिखाए गए हैं। ड्रामे के इब्तिदाई सीन्स में ही कुश्ती का अखाड़ा दिखाकर खालिस पंजाबियों को पुरजोश किया गया है।
इस ड्रामे की कहानी में एक रिवायती मौजू को नए और अछूते अंदाज में मज़ाक के लवाजमात के साथ यूं पेश किया गया है कि कहानी अपने इख्तिताम पर बहुत से असबाक ज़िंदगी देती हुई नजर आई। इस सीरियल में मज़ा और जज्बात का भरपूर और हसीन इम्तिजाज देखने को मिलेगा। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। सुनो चंदा एक पावरफुल लव स्टोरी है जो आपको मुस्कुराने पर मजबूर कर देगी। फरहान सईद और इकरा अजीज नोकझोंक और लड़ाई करने वाले जोड़े अरसल और जिया का किरदार निभा रहे हैं। ड्रामे के दो सीजन हैं। पहले सीजन में दोनों की शादी, लड़ाइयाँ, फिर मोहब्बत शुरू होती है। पहले सीजन का इख्तिताम अरसल और जिया की शादी पर हुआ था, लेकिन दोनों के अस्तवाजी बंधन में बनने के बाद भी हालात में कोई तब्दीली रोनुमा नहीं होती। ड्रामे के मशहूर किरदार डीजे के मुताबिक एक नई जंग का आगाज हो जाता है। मजा ड्रामा और दिल को मोह लेने वाले वाकयात का ना खत्म होने वाला सिलसिला दिखाया गया है कि शादी की पहली रात जिया अरसल के खर्राटों से तंग आकर उसे कमरे से बाहर निकाल देती है, जबकि दूसरी तरफ जिया की रुखसती के बाद ड्रामा नया टर्निंग पॉइंट ले लेता है। ड्रामा सीरियल मनमायल। मनमायल में बहुत से फनी ट्रैक्स आपको नजर आएंगे। मनाहिल के डायलॉग, उसकी खुसूसियत से भरी बातें व्यूअर्स को हंसा हंसा कर दीवाना कर सकती हैं। मनाहिल की जो अपनी दोस्त के भाई राफे की मोहब्बत में गिरफ्तार है, घर वाले उसकी राफे से शादी पर तैयार नहीं और राफे की सूरत में उसे घर छोड़ने का कहते हैं। मनाहिल घर छोड़ने जैसे हतमा इकदाम पर भी तैयार हो जाती है, लेकिन राफे खुद को उसके काबिल नहीं समझते हुए उसे वापस लौटा देता है। मनाहिल उसके रवैये से ये समझती है कि वो उससे मोहब्बत नहीं करता, वो बिल्कुल बचकाना होती है। माया अली, गौहर रशीद और आयशा खान पूरी दुनिया में जाने और पहचाने जाते हैं। ये तमाम फनकार अपने किरदारों में हकीकत का रंग भर देने की वजह से खास शोहरत रखते हैं। ड्रामा सीरियल मन मायल की खास बात किरदारों के मुताबिक फनकारों का इंतखाब है। ये सीरियल जरूर देखिएगा। ड्रामा सीरियल डॉली की आएगी बारात। डॉली की आएगी बारात सीन सबसे ज्यादा रोमांटिक और फनी था। सिला को इस सीजन में प्रेग्नेंट और मूडी दिखाया गया है। शुरू में उसका शौहर अपनी बॉस की रिस्पेक्ट करता है तो वो उन दोनों के दरमियान किसी और रिलेशन को महसूस करती है। शक उसकी जिंदगी में जहर घोल देता है। बहुत मुश्किल से उसको दोनों की दोस्ती पर यकीन आता है तो सिला की वालदा भी प्रेग्नेंट हो जाती हैं, तो उसको अपनी माँ के साथ भी इशू हो जाता है। वो उनसे पूरे सीजन में नाराज नाराज दिखाई देती है। एंड पर सिला की वजह से डिप्रेस्ड उसकी माँ का एक्सीडेंट हो जाता है। ड्रामे में डॉली की शादी को जिस तरह हाईलाइट किया गया, पंजाबी और उर्दू कल्चर का ये मिक्सचर देखने वालों को बहुत पसंद आया। ड्रामा सीरियल मेरी जान। मेरी जान हम टीवी का ड्रामा सीरियल है। ये भी एक स्माइल देता सीरियल है। इस ड्रामे में मेन रोल हुमायूं सईद का है। ड्रामे की टोटल तेरह एक साथ है।
मेरी जान की मरकजी कहानी एक ग्लैमरस टीवी स्टार के गिर्द घूमती है, जिसका किरदार नादिया जमील ने अदा किया है। ड्रामे में मरकजी किरदार की किरदार कशी की कमी है। नादिया को एक अच्छी अदाकारा समझा जाता है, ताहम वो glamorous style, body language style, हर चीज का जादू नादिया जमील तब्दील नहीं कर पाई। मेरी जान ड्रामे में स्टार तफ्तीश और कहानी की लाइन में पुलिस भी है। वो किरदार शब्बीर जान, जैड क्यू और दीपक परवानी ने अदा किए हैं। इस ड्रामे में हुमायूं सईद ने आखिरकार कुछ मुख्तलिफ कर दिखाया। फैसल कुरैशी एक चैलेंजिंग किरदार में थे जो वो बहुत अच्छे अंदाज में अदा कर रहे थे। ड्रामा सीरियल यही है जिंदगी। यही है जिंदगी पाकिस्तान के निजी चैनल एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट का रोम कॉम ड्रामा है। सीरियल की कहानी दो खालाजाद बहनों चांद तारा और नैन तारा की फैमिलीज के गिर्द घूमती है। दोनों एक ही मोहल्ले में रहती हैं। दोनों एक दूसरे की नंद भावज भी हैं। दोनों का बचपन भी साथ साथ ही गुजरा है। इस ड्रामे को भी आप देखेंगे तो फ्रेश फील करेंगे। कहानी में पहला मोड़ उस वक्त आता है जब एक बहन चांद तारा का शौहर लापता हो जाता है और वो चालाकी के साथ अपना मकान फरोख्त करके नैन तारा के घर आकर रहने लगती है। दोनों बहनों के कई कई लड़कियां और लड़के हैं। उनमें से एक दो के दरमियान मोहब्बत हो जाती है, लेकिन हालात और खानदानी चपलिकश के सबब इस मोहब्बत को कई इम्तिहान देना पड़ते हैं, मगर फिर भी किस्मत कई गुल खिलाती है। ड्रामे में जवेरिया सऊद नुमाया है। कुछ किरदारों के नाम बहुत दिलचस्प हैं, जैसे चांद तारा, नैन तारा, आलिम और बालिम। कहानी में एक हसीना भी है जो खुद को हसीना आलम समझती है। अगरचे चालीस साल के करीब है, लेकिन उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश शादी है, मगर शादी है कि होने का नाम ही नहीं लेती। रिवायती कहानी के ताने बाने एक के बाद एक शादी के कभी जुड़ते और कभी बिखरते रिश्तों को लेकर बने गए, इसलिए कहानी में खासा उलझाव है। किरदारों की भरमार ने भी कहानी को यकसू नहीं रहने दिया। ड्रामा सीरियल हम तुम। हम टीवी पर नश्र होने वाला ड्रामा हम तुम भी बहुत मशहूर हुआ। अगर आप सेट हैं तो ये ड्रामा आपके लिए ही है। ड्रामा सीरियल हम तुम की कहानी दो हमसायों के घरों के गिर्द घूमती है। ड्रामे में सरमद को माहा से एक तरफा प्यार है, जबकि माहा बिल्कुल बेखबर है और वो सरमद को सरमद भाई कहती है, जिस पर सरमद का बस नहीं चलता कि किसी तरह माहा को भाई बोलने से रोक दे। दूसरी तरफ आदम प्रोफेसर कुतुबुद्दीन का इंतहाई लाडला और चहीता तालिब इल्म है और प्रोफेसर कुतुबुद्दीन अपनी बेटियों से ज्यादा आदम को तरजीह देते हैं। यही वजह है कि नेहा का बस नहीं चलता कि आदम का कत्ल कर दे और इसीलिए ड्रामे में ज्यादातर नेहा और आदम की नोकझोंक ही चलती रहती है। ड्रामा सीरियल हम तुम की खास बात उसके मुनफरिद डायलॉग है। हल्की फुल्की कॉमेडी ड्रामे का मजा दोबाला कर देती है। बाद ड्रामे की खास बात यह है कि इसमें किसी किस्म की साजिश और बहुत ज्यादा इश्क आशिकी नहीं दिखाई गई, लेकिन ड्रामे में खास तौर पर दादा का फनी टिकटॉक लुक आपको मजा देगा। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि बेस्ट स्माइलिंग ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।